और पोस के मताबिक रूस हर दिन दुनिया में बनने वाली कुल मिसाइलों की तुलना में तीन गुना मिसाइले अकेले बना रहा है तो वही रूस के ताबर तोड हमले की वज़े से जेलंस्की के चहरे पर हवाईया उड़ रही है और यही वज़े है कि अब यूक्रेन नेटो से हर दिन भारी तो बलंबी दूरी की मिसाइलों के साल लिए अब लगातार गड़गड़ाता नजर आ रहा है रूस के साथ जंग में जेलंस्की का यूक्रेन बुरी तरह से फंस चुका है हैरानी की बात तो यह है कि जिस रूस को हराने के दावे यूक्रेन, अमेरिका, बिटन और नेटो में शामिल 30 देश चीख-चीख कर कर रहे है वो रूस यूक्रेन पर 4000 किलोग्राम से ज़्यादा वजनी केंजल जैसी हाईपरसोनिक मिसाइलों से हमला कर रहा है जिस रूस के हारने के दावे किये जा रहे हैं, वो रूस हर दिन दुनिया में बनने वाली कुल मिसाइलों की तुलना में तीन गुना मिसाइलें अकेले अपने दम पर बना रहा है आखिर हारता हुआ रूस ऐसा कैसे कर रहा है, आप खुद देखिए, रूस के हमलों से 45 साल की जैलन्सकी के चेहरे पर हवाईया ओड रही है वहीं दूसरी तरफ 70 साल के पुतिन हत्यारों की फैक्टरी में घूम रहे है सेमुलेटर में लड़ाकों हेलिकॉप्टर के हमलों को परक रहे है रूस के रक्षामंत्री फैक्टरी में सीधा आदेश दे रहे हैं कि हर दिन दोगुनी मेसाइलें और बनाओ दोगुनी मेसाइलों से दोगुना हमले रूस दोगुनी रफ्तार से मेसाइलें बनाने के दावे कर रहा है आखिर हार्ता रूस ऐसा कैसे कर सकता है जबकि जीत का दावा करने वाला योक्रेन नैटो से हर दिन भारी तोप लंबी दूरी की मेसाइलों के लिए गिरगड़ा रहा है तीन सो एकिस्टै दो सो लड़ाको विवानों के लिए जैलन्सकी ने पूरा जोर लगा दिया लेकिन अभी तक जंग में नैटो के सबसे अड़वांस अधियार दिखाई नहीं दे रहे है ऐसे में सवाल उठता है कि क्या योकरेन को रूस हरा रहा है या फिर नैटो योकरेन को जंग में हरवा रहा है क्योंकि रूस ने जो अब दावे किये हैं वो वाकई हरान करने वाले है जरा देखिए अब तक रूस ने योकरेन को जंग में कितना जबरदस्ट नुकसान पहुचा है रूस के दावों के मताविक उसने योकरेन के 401 लडाकों विमानों को तबाह कर दिया है इसके अलावा योकरेन के 220 हेलिकॉप्टर मार गिराने का दावा भी रूस ने किया है रूस ने तो यहाँ तक दावा किया है कि अब तक उसने योकरेन के 8293 टैंकों को युद्ध में बरबाद कर दिया है दावा तो यहां तक किया गया है कि अब तक यूक्रेन के 412 एंट्री अर्क्राफ्ट सिस्टम रूस ने उड़ा दिया है वहीं जंग में यूक्रेन की 4350 फील्ड आर्ट्रेली तोप भी रूस ने तबाह करने का दावा किया है इसके अलावा रूस ने दावा किया है कि उसने यूक्रेन के MLRS से लैस 1057 लड़ा को विमानों पर सीधा हमला करके नश्ट कर दिया है